जैपूर में आयोजित मीटिंग के दोरान आवाद में पार्टी की और से बांसूर निवासी राम गोपाल यादों को बड़े जिम्मदारी देते हुए प्रदेश उपाधिक्ष पद के लिए मनोनित किया गया प्रदेश उपाधिक्ष बनने के बाद जैपूर से बांसूर पहुचने पर विभिन संग्ठनों तथा समाजिक कारिकरताओं की और से बांशू शीत्र के लिए यह पद मिलने पर राम गोपाल यादों का समान निसमारों आयोजित किया गया समानने समारों में वेपार मंडल अध्यक्ष महावीर बलासिया तथा विभिन वेपारी नीजी सिचन संग अध्यक्ष आरसी यादो तथा अनेक स्कूल संचालक डिफेंस कोचिंग के अध्यक्ष डॉक्टर विजे कमार तथा विभिन कोचिंग संचालक अन्य समाजिक संग सभी संगठनों के कारिकरता तथा ध्यक्षों ने माला तथा साफा पहना करें वंलेड़ों खिलाकर खुसी जाहिर की तथा सवागत समान किया इस अफसर परदेश राज यादराम यादराओ अजीत लांबा श्रेंदर सर्मा राजे से पाश्यद महेपाल यादर तथान ने गन्यमान लोग उपस्तित रहें मंसन चालन यादराम यादराओ ने किया आज नमस्का सभी को आज कोचेंग डिवेंज यूनियन व्यापरी संगाटेक्स अशाम आवियती और अमरे रसीजी स्कूल संस्तान अध्याद इंक सभी लोगों तरह से आमादी पार्टी द्वारा पामसूर की जन्ता गुपना की बेर को कि ये व्यक्तिकत रहें एक संग्राद बगपद है जो पर्देश उपाटेक्स का दिया है उसके लिए इन सब लोगों ने बहुत खुशी जायर की इनको बहुत हुटसा है और खुशी इसमें सभी का हाप समें को स्वागत किया है